पटपरगंज दिल्ली की बेटी बनेगी बाहुबली की दुलुहनिया प्रभास मालदीव में करेंगे सगाई जानेंगे पुरी जानकारी तब तक आप नए है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए अटकले हैं कि कृती सेनन और प्रभास की सगाई होनी वाली है इस बारे में बॉलिवूड क्रिटिक उमेर संधु ने कुछ दिन पहले ट्वीट कर जानकारी दी थी लेकिन इस पर दोनों एक्टर्स का कहना है कि कियारा और सिधार्थ की शादी से बॉलिवूड में शादियों का ट्रेंड शुरू हो गया है वहीं अब अटकले हैं कि कृती सेनन की सगाई होने वाली है कृती की सगाई साउथ के सुपस्ता प्रभास से होने की खबरे सामने आ रही है दोनों अगले हफ़ते मालदीव में सगाई करने वाले है वहीं कुछ सूत्रों से पता चला है कि सगाई की खबरें अफवाह मात रहें प्रभास कृती की टीम ने इस खबर को गलत बताया है बता दे कि दोनों ने साथ में अपक मिंग फिल्म आदिपुरुष के लिए शूटिंग की है इसके बाद से ही दोनों की डेटिंग रूमर्ज उड़ रहे हैं पहले भी इसी तरह की खबरे सामने आई थी कि प्रभास और कृती सगाई करने वाले हैं लेकिन कृती और प्रभास की टीम ने ये क्लियर किया है कि दोनों सिर्फ अच्छे दोस्त हैं उनके बीच ऐसा कुछ नहीं है कृती और फिल्म बाहुबली फेम प्रभास की सगाई के बारे में फिल्म क्रिटिक उमेर संधु ने कुछ दिन पहले ट्विटर पर दावा करते हुए कहा था कि कृती सेनन और प्रभास अगले हफते मालदीव में सगाई करेंगे उनके लिए बहुत खुशी की बात है उमेर के इस ट्वीट के बाद कुछ सोशल मीडिया यूजज इस बात को सच मानने लगे थे वहीं कुछ उमेर पर जूटी खबर फैलाने का आरोप लगाते हुए उमेर ट्रोल करने लगे थे कृती सानोंग कृती सेनन दिल्ली के पतपडगंच की रहने वाली है इनका जन्म 27 जुलाई 1990 में हुआ था इनकी स्कूलिंग दिल्ली पब्लिक स्कूल DPS, RK, पुरम से हुई है वहीं उनकी High Education JP Institute of Information Technology, NOIDA, UP से हुई है कृती के पास B.Tech की डिग्री है 32 साल की कृती की सगाई की अफवाहे 43 साल के साउथ के सुपस्ता के संग उर रही है हाला की इस खबर में कोई सच्चाई नहीं है लेकिन उनके इस डेटिंग रूमस से उनकी अपक्मिंग फिल्म आदेपुरुष के लिए काफी पब्लिसिटी मिल रही है वहीं हम बात करें प्रभास की तो उनका जन्म 23 अक्टूबर 1989 में तमिलनाडू की राजधानी चेननाई में हुआ है वहीं उन्होंने बीटेक श्री चैतन्य कॉलेज हाइदराबाद से किया है उन्होंने तेलगू फिल्मों में अपना करिया 2002 में शुरू किया था प्रभास फिल्हाल जुबली हिल्स हाइदराबाद में रहते हैं तो कैसा लगा विडियो आपको कमेंट जरूर कीजिएगा और नए है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद